चुनावी सरगर्मियां तेज होती जा रही हैं। कुदरती तपिश की बात की जाए तो 44-45 डिग्री hazaribag में इस वक्त का मौसम है और इस तरह से चुनावी तपिश भी जो है वो दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। जहां एक और एनडीए जो है 400 पार का नारा लगा रही है, वहीं आईएनडीआईए अपने पूरे दमखम के साथ चुनावी मैदान में उतर चुका है। ऐसे में आज मुलाकात होगी jbkss यानी अब जो जेबीकेएलएम पार्टी है उनके hazaribag के लोकसभा प्रत्याशी संजय मेहता से। और आपको बता दूं ये Interview बहुत खास होने वाली है, Interview on Wheel आप देखेंगे। जोहार, नमस्कार, आदाब, मेरा नाम अपराजिता पांडे है, आप देख रहे हैं hazaribag updates। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
शुक्रिया।
तो चलिए अब Interview की शुरुआत करते हैं।
जी बिल्कुल,
तो Interview on Wheel में संजय मेहता hazaribag लोकसभा प्रत्याशी जेबीकेएलएम हमारे साथ हैं। फिर से बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत शुक्रिया आपका।
एक तरफ इतनी बड़ी बड़ी पार्टीज हैं, एनडीए अपना अलग दावा कर रही है, कह रही है कि भाई मोदी जी के चेहरे पे इस बार चुनावी रणनीति की जा रही है। आईएनडीआईए पूरे दमखम के साथ चुनावी मैदान में उतर गई है। यहाँ बिल्कुल ये नई पार्टी है, यूं कहें युवाओं की जो ये टोली है jbkss, जो वर्तमान में जेबीकेएलएम के नाम से जानी जाती है, कैसे मैनेज करेंगे?
देखिए, आपको दो चीज़ों को समझना होगा। पहली बात तो ये मैं आपके तमाम दर्शकों को कहना चाहता हूँ hazaribag updates के और तमाम झारखंड के अपने झारखंडी जनमानस को कि राजनीति जब भी की जाती है, सियासत जब भी होती है, तो आपने एक बिंदु पर गौर किया होगा, नैरेटिव को सेट करना एक अलग चीज़ है, किसी अवधारणा को आप सेट करते हैं फिर आप चुनावी राजनीति में आते हैं, ये बिल्कुल अलग चीज़ है। लेकिन जब आप पूरे भारतीय संविधान को पढ़ते हैं, पूरे भारतीय लोकतंत्र के परिदृश्य को देखते हैं, उसकी परिकल्पना पर जब आप गौर करते हैं, तो उसमें क्या है कि इंडिया एक वेलफेयर स्टेट है, लोक कल्याण के लिए काम किया जाता है। अब जनता ये आकलन करेगी कि 10 साल में जनता का कितना यहाँ पर कल्याण हुआ है। क्योंकि इस बात को मैं इसलिए कह रहा हूँ कि झारखंड ने तमाम माइंस मिनरल्स से पूरे देश को संपन्न किया, तो अब पूरे झारखंड के अंदर इतने माइंस हैं और हमारे लोगों को उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर उनके राइट्स नहीं मिल रहे हैं। मैं बार बार सभी जगहों पर यह बात उठा रहा हूँ कि अगर हमारे लोगों का ज़मीन अधिग्रहण हुआ, अगर विस्थापन हुआ, तो उनके पुनर्वास की नीति बननी चाहिए, उनको कैसे आप रिहेबिलिटेशन देंगे इस पर बात होनी चाहिए, उनके ज़मीन का मुआवजा आप कैसे देंगे इस पर बात होनी चाहिए। तो आपने कहा कि आप कैसे खुद को इन लोगों के बीच देखते हैं। हम लोग यही देख रहे हैं कि जो मुद्दे हम लोग उठा रहे हैं वो मुद्दे कोई और नहीं उठा रहा है। और पूरे झारखंड के अंदर इस बात की चर्चा है कि जिस तरीके से कॉरपोरेट ताकत झारखंड की ज़मीन और कोयला और संसाधन को लूट रहे हैं, उसके खिलाफ यदि कोई आवाज़ उठा रहा है झारखंड के अंदर तो वो jbkss है। वो हमारा जो नया उसके बाद दल बना है झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा, वो हमारा मोर्चा है और हमारे तमाम संगठन है जो लगातार इस तरह का आवाज़ उठा रहे हैं।
जी।
अच्छा, जैसे जो भी बड़ी बड़ी पार्टीज़ की बात हमने करी, बड़ी बड़ी कंपनियां उनको चंदा दे रही हैं, ऐसे में जेबी केलम कहाँ से फंडिंग कर रहा है? क्योंकि इतने चकाचौंध होते हैं, ट्रांसपोर्टिंग है एंड बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
आ, बहुत अच्छा सवाल है आपका अपराजिता जी। देखिए, आपने गौर किया होगा, पता नहीं आपने देखा कि नहीं, कुछ दिनों पहले मेरा एक वीडियो वायरल हुआ जिसे लगभग देश के तीन चार मिलियन लोगों ने देखा, और उसमें मैंने ये कहा था कि कोई दस करोड़ लेकर के आएगा और माँ बहनों का दस रुपये का मैं आशीर्वाद लेकर के आऊँगा और फतह हासिल करूँगा और इन कॉरपोरेट ताकतों को यहाँ पर झारखंड की धरती से जो लोग लूट रहे हैं वैसे लोगों को परास्त करूँगा। हम लोगों का आशीर्वाद जनता का आशीर्वाद है, जन आशीर्वाद है, और इसलिए हम लोग लगातार ये कह रहे हैं कि हम लोग जन आशीर्वाद यात्रा पर हैं। आज भी मैं जन आशीर्वाद यात्रा पर ही हूँ, आज आपसे मुलाकात हो रही है, hazaribag update से मुलाकात हो रही है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब आप राजनीति में जनता को ये विश्वास दिला देते हैं कि आपके मुद्दों को लेकर, आपके जन मुद्दों को लेकर, आपके जो सवालात हैं, आपके जो मसले हैं, आपके जो मसाइल हैं, आपके जो विषय हैं, उन विषयों को लेकर कौन ज़्यादा मुखर है, और जनता ने बहुत ही दृढ़ता के साथ हमारी मुखरता को सलाम किया है, हमें सम्मान दिया है, प्यार दिया है। और मैं आपको क्या बताऊं, मैं कभी-कभी भावुक हो जाता हूं। मैं एक बार गांव में गया, रात के लगभग ढाई बज रहे थे, मैंने अपना स्पीच दिया, साढ़े तीन बजे रात स्पीच खत्म हुआ और महिलाएं मेरे कार के सामने खाना लेकर के आई, प्लेट में सजा करके, बिल्कुल उसको कपड़े से ढक करके। मैंने कहा कि मैं आपका खाना ज़रूर खाऊंगा, फिर मैं उनके घर में बैठ करके खाया। ये प्यार, ये इमोशन, ये भावना जब झारखंड की जनता दे रही है तो आप इस बात को मान करके चलिए कि एक बहुत बड़ा बदलाव होने जा रहा है।
कहाँ से संजय मेहता इतना जोश लाते हैं, इतनी एनर्जी?
देखिए, मैं विश्वास करता हूँ, थोड़ा आध्यात्म को लेकर के मेरी जो अपनी सोच है कि जीवन में आप कुछ भी करिए तो बहुत पवित्र मन के साथ करिए, पवित्रता के साथ करिए, कोई छल कपट नहीं रखिए। और चूंकि हम लोग बहुत साधारण पृष्ठभूमि से संबंध रखते हैं तो हमने अपना एक ये बनाया है दायरा कि जीवन में कुछ भी करेंगे तो बहुत पवित्र मन के साथ करेंगे, बहुत पवित्रता के साथ करेंगे। हाँ, ये बात जरूर है, hazaribag updates के तमाम दर्शकों को कहना चाहता हूँ कि लोगों ने ये समझ रखा है कि सियासत है, राजनीति है तो झूठ होगा, फरेब होगा, छल कपट होगा, झूठे वादे होंगे। हम लोग इस तरीके का कोई चीज़ नहीं कर रहे हैं। हम लोगों ने जनता से कहा है कि झारखंड बनने का जो सपना था, झारखंड के जो विषय थे, वो राष्ट्रीय स्तर पर कभी भी विमर्श का हिस्सा नहीं बन पाए। ये कितने ताज्जुब की बात है कि हम लोग कहते हैं कि India is a union of state. अब जब इंडिया जो है अगर राज्यों का संघ है तो हम ये कह रहे हैं कि तमाम राज्यों में अपनी विभिन्नताएं हैं, अपनी भाषा है, अपनी बोली है, अपना वहाँ का परंपरा है, अपनी जीवन शैली है, उसकी अपनी ज़रूरतें हैं, उसकी अपनी भौगोलिक परिस्थितियाँ हैं, सामाजिक परिस्थितियाँ हैं, आर्थिक परिस्थितियाँ हैं। तो सिर्फ एक नेशनल नैरेटिव, सिर्फ एक दिल्ली का मुद्दा झारखंड का कल्याण नहीं कर सकता है। झारखंड का मुद्दा यह है कि यहाँ का जल, जंगल, जमीन सुरक्षित रहते हुए कैसे यहाँ के लोगों का कल्याण होगा। लेकिन पिछले आज़ादी के सत्तर पचहत्तर साल बाद, झारखंड के चौबीस साल के बाद झारखंड के साथ क्या हुआ है अपराजिता जी?
सिर्फ यहाँ पर कोयले निकाले गए हैं, सिर्फ यूरेनियम निकाला गया, सिर्फ आयरन ओर निकाला गया, सिर्फ बॉक्साइट निकाला गया, सिर्फ अबरख निकाला गया। और आप देखिए विस्थापित क्षेत्रों का हाल आपके सामने बड़का गांव है। अडानी के खिलाफ लोग एक साल से धरना पर बैठे हुए हैं, गोंदलपुरा के लोग, कोई उनकी आवाज़ सुनने को नहीं है। 600 एकड़ जमीन का अधिग्रहण हो रहा है। यहाँ के वर्तमान सांसद महोदय को वहाँ के लोगों ने कई बार कहा कि मेरे आका, मेरे सांसद महोदय जी, एक सवाल उठा दीजिए दिल्ली के संसद भवन में, अडानी को हम लोग नहीं देना चाहते हैं ये माइनिंग के लिए अपनी ज़मीन। सांसद महोदय ने एक सवाल नहीं उठाया। क्या होता नहीं होता वो अलग मसला है, लेकिन सांसद महोदय की ये जिम्मेवारी बनती थी कि एक जन भावना, पूरा गांव कह रहा है कि ज़मीन नहीं देंगे, तो एक सवाल तो दिल्ली में उठाना चाहिए था। ये कम से कम राष्ट्रीय विमर्श का हिस्सा बनता कि अडानी को लोग ज़मीन नहीं देना चाह रहे हैं झारखंड में। लेकिन देखिए अडानी का विरोध ऑस्ट्रेलिया में होता है, वो पूरा नेशनल न्यूज़ बनता है, इंटरनेशनल न्यूज़ बनता है कि ऑस्ट्रेलिया में अडानी का विरोध हो गया है। लेकिन हमारे बड़का गांव के गोंदलपुरा में एक साल से लोग बैठे हुए धरना पर, रोज एक हज़ार लोग बैठे हुए रहते हैं, गांव के लोग शिफ्ट चेंज करके, और उसकी चर्चा राष्ट्रीय स्तर पर नहीं है। ये कौन लोग हैं, इस चीज़ को समझना होगा।
चुनावी मैदान में आप उतर चुके हैं, लोग पहले विधानसभा के लिए अग्रसर होते हैं, उसका कुछ संभावना बन भी सकता था, ऐसे में डायरेक्ट लोकसभा के लिए। और अगर दूसरा प्रश्न इसी में अगर ऐड ऑन कर दिया जाए, लोगों का ही प्रश्न है कहीं ना कहीं कि जिस तरह से आपके ही अपने समाज के लोग में राजकुमार कुशवाहा जी झारखंड पार्टी से उठ गए हैं, इधर जयप्रकाश भाई पटेल जी उठ गए हैं, फिर आप फ़ायदा किसको होगा?
देखिए, फ़ायदा और नुकसान से परे हम तमाम झारखंड के नौजवान जो तीन साल से सड़कों पर आंदोलनरत हैं, हम लोगों ने ये कहा कि तमाम झारखंड की नीतियों को लेकर, झारखंड के विषयों को लेकर के, झारखंड के विस्थापन को लेकर के, झारखंड के ज़मीन के मुद्दे, झारखंड के नौकरी के मुद्दे, झारखंड के नियोजन, इन तमाम पहलुओं और तमाम मसलों पर हम लोगों ने सबसे पहले सरकार से अपनी बात रखी। आपने देखा होगा हमने कई बार सेंट्रल गवर्नमेंट को लेटर लिखा, कई बार स्टेट गवर्नमेंट को लेटर लिखा। हमें एक बात ये समझ में आई कि स्टेट गवर्नमेंट तो चलिए ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट स्टेट के अंदर के लिए जो कार्य है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन ऐसे कई विषय हैं जिन विषयों को लेकर राष्ट्रीय स्तर पर एक गंभीरता की जरूरत थी, उस पर भी झारखंड के साथ छल हुआ। और आप देखिए राज्यपाल के रास्ते से झारखंड के साथ कुछ बड़े छल हुए हैं। मैं आपको बताता हूं, बिहार में पचहत्तर प्रतिशत रिजर्वेशन का विधेयक लागू हो गया, झारखंड में यहाँ पर सतहत्तर percent S T, S C, O B C, E W S का रिजर्वेशन का विधेयक बना, राज्यपाल महोदय ने रिजेक्ट कर दिया। आदिवासियों का सरना धर्म कोड का विधेयक बना, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास गया, चुप्पी। आपने देखा झारखंड के डोमिसाइल पॉलिसी को लेकर के विधेयक बना, राज्यपाल महोदय ने दो दो बार रिजेक्ट किया। मतलब झारखंड के विषय के संदर्भ में जो भी कानून बनने हैं उस पर या तो सेंट्रल गवर्नमेंट सेंट्रल कैबिनेट में चुप्पी है, नाइन शेड्यूल में झारखंड की डोमिसाइल पॉलिसी को शामिल करने की बात थी, उस पर चुप्पी हो गई और राज्यपाल महोदय ने बार बार उस विधेयक को वापस कर दिया। मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर कोई एक सरकार बार बार आपको विधेयक बना करके भेज रही है तो उस पर कम से कम राज्यपाल महोदय को चिंतन करना चाहिए। अगर वो असंवैधानिक कानून होगा उसके लिए न्यायालय है, न्यायालय कहेगा कि भाई ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल कानून है, ये स्टैंड नहीं कर सकता है। लेकिन ये क्या प्रथा है कि राज्यपाल महोदय बार बार रिजेक्ट कर देते हैं? उनका सम्मान है, वह संवैधानिक प्रधान है स्टेट के अंदर, लेकिन डेमोक्रेसी में ऐसी कोई व्यवस्था ना बन जाए कि जो तमाम हमारी व्यवस्था है उस पर लोगों का विश्वास खत्म हो जाए। आज की तारीख में क्या हो रहा है, जो भी इंडिपेंडेंट बॉडीज हैं, ऑटोनोमस बॉडीज हैं, चाहे ईडी हो, चाहे सीबी हो, सीबीआई हो, चाहे इनकम टैक्स हो, आप देखेंगे कि बहुत पार्शियलिटी दिखता है, एक तरफा कार्रवाई दिखती है, पक्ष के लोगों पर कार्रवाई नहीं होती। इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि इन तमाम मुद्दों को लेकर के झारखंड के मुद्दों को राष्ट्रीय स्तर पर कैसे स्थान मिलेगा, इस बात की भी हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं।
तो प्रश्न तो मेरा ये था कि विधानसभा क्यों छोड़ करके आप लोकसभा में ही हो गए?
हाँ, वही तो मैं कह रहा हूँ कि लोकसभा में आने का कारण ये है, नहीं ज़्यादा काम नहीं, पहले इस बात को समझिए।
ज़्यादा काम आप कर सकते हैं।
मैंने बा, बार बार कहा है कि अगर ये देश राज्यों का संघ है, तमाम राज्यों को मिला करके हमारा ये देश बना है, ये राष्ट्र बना है, तो तमाम राज्यों की अपनी भौगोलिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक परिस्थितियां हैं, पहली बात। तो मैं ये कह रहा हूं कि अगर 543 लोकसभा क्षेत्र में 14 लोकसभा की हिस्सेदारी झारखंड को मिली है, तो 14 लोकसभा की अलग अलग अपनी समस्याएं हैं। तो उन 14 लोकसभा क्षेत्रों की जो अलग अलग समस्याएं हैं वो देश के लोकतंत्र के सबसे बड़े मंदिर संसद भवन के अंदर कितने उठाए जा रहे हैं, मैं आपको गिनती कराता हूं। पिछले 10 साल में और झारखंड बनने के 24 साल के बाद भी झारखंड के hazaribag लोकसभा क्षेत्र के विस्थापन के विषय पर जो जमीन यहां पर अधिग्रहण हुआ, उन विषयों को लेकर के संसद भवन के अंदर जीरो सवाल पूछे गए हैं। पुनर्वास को लेकर के जीरो सवाल पूछे गए। ये सवाल किसी सांसद ने उठाया ही नहीं कि यहाँ के लोगों का कल्याण कैसे होगा और यहाँ के लोगों को कैसे आप पुनर्वास देंगे। देखिए, मैं बार बार विस्थापन और पुनर्वास की बात क्यों कर रहा हूं? झारखंड के लोगों के पास कोई दूसरा ऐसा काम नहीं है जिससे अपनी वो जीविका चला पाएंगे। पूरी इस hazaribag लोकसभा क्षेत्र, झारखंड और पूरे तमाम झारखंड के इलाकों में आप देखिएगा, खेती बारी किसानी पर लोगों की जीविका का बुनियाद टिका है। अब किसी की ज़मीन आप ले रहे हैं तो आप ज़मीन ले रहे हैं, एक बार किसी तरीके से उसको कुछ मुआवजा दिया या फिर वो धरना प्रदर्शन किए तो उल्टा आपने उसको फर्जी केस में फंसाया, कुछ मुआवजे दिए, वो पैसे खत्म हो गए, आपने उसको पुनर्वास नहीं दिया, वापस ज़मीन नहीं दिया, उनकी जीविका खतरे में आ गई। तो एक बहुत बड़ी आबादी, मैं आपको एकदम काउंट कराता हूँ इस इलाके में, hazaribag लोकसभा और आसपास के क्षेत्र में आप खुद गौर करिएगा कि क्या हालात हैं। मैं कोडरमा से शुरू कर रहा हूँ, बांझेडी का प्लांट बना है, लोग परेशान हैं, विस्थापित हो गए हैं। उसके आगे बरही में रियाडा की ज़मीन पर कई प्लांट लगे स्टील के, वहाँ पर लोग विस्थापित हुए, परेशान हैं। उसके बाद मैं hazaribag आ रहा हूँ, आप देखिए कुजू कुजू मांडू चरही का इलाका पूरा आप देख रहे हैं। धनबाद में आप देखते हैं झरिया धनबाद पूरा विस्थापित हो गया। इधर चतरा की तरफ देखिए टंडवा में आम्रपाली का प्रोजेक्ट है। बड़का गांव में गए तो बीजीआर, आपका एनटीपीसी, आपकी अडानी, ये आपकी ऋत्विक, ये तमाम ऐसी कंपनियां हैं। आप पतरातू में जा रहे हैं तो वहाँ पर पावर प्लांट है।
मैं ये कह रहा हूं कि इतने लोग जो विस्थापित हुए हैं, इसका कोई आप एनालिसिस कर रहे हैं? इसका कोई आपके पास रिपोर्ट है कि जो लोग विस्थापित हुए वो कहाँ हैं? आज के हालात ये है अपराजिता जी कि लोग अपने ज़मीन जहाँ पर दिए हैं वहाँ पर जब कंपनियाँ लग गई हैं तो एक सिक्योरिटी गार्ड का नौकरी मांगने जा रहा है तो उसके आवेदन को वहीं डस्टबिन में फाड़ के डाल दिया जा रहा है। मजबूरन उस व्यक्ति को उसी प्लांट के सामने चाय का दुकान खोल करके गुजारा करना पड़ रहा है। ये झारखंड के हालात हैं और इस हालात पर देश के संसद भवन में एक सवाल नहीं है। मैं संसद भवन में, आपने कहा कि आप विधानसभा के स्तर पर जाना चाहिए था, क्यों आप लोकसभा के स्तर पर? मैं ये कह रहा हूं कि कोयला खनन मंत्रालय भारत सरकार निकालता है। माइनिंग की जो अपनी मिनिस्ट्री है हमारे देश में, खनन मंत्रालय भारत सरकार अलाउड करता है कि ये कोल माइनिंग का प्रोजेक्ट किसको देंगे। तो जब ये विषय सेंट्रल का है तो ये आवाज़ तो सेंट्रल में उठना चाहिए। तो इसी बात को लेकर के हम लोग लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं कि झारखंड भी राष्ट्रीय स्तर पर स्थान रखता है, इसको इग्नोर ना किया जाए। सिर्फ झारखंड के माइंस और मिनरल्स को निकाल करके आप इसको इग्नोर करते रहेंगे तो यहाँ के लोग कहाँ जाएंगे? इसी बात की लड़ाई है, इसलिए विधानसभा नहीं लोकसभा हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं।
अच्छा, लोकसभा की बात मैंने दूसरा प्रश्न उसमें ऐड ऑन किया था कि आपके ही अपने लगभग ढाई लाख वोटर्स हैं अपने ही समाज के, उसमें से आप लोग तीन लोग, राजकुमार कुशवाहा जी भी, जयप्रकाश भाई पटेल भी, आप भी उठे हुए हैं लोकसभा से। अब ऐसे में किनको फ़ायदा होगा?
देखिए, जातीय राजनीति तो खैर एक अलग चीज़ है, उस बिंदु पर मैं नहीं जाना चाहूँगा, लेकिन चूंकि आपने कहा आंकड़ों की बात, तो मैं जिस अपने समाज से संबंध रखता हूँ, मैं कुशवाहा समाज से संबंध रखता हूँ और उसकी आ, मतलब वोटरों की संख्या hazaribag में लगभग चार लाख छियालीस हज़ार है, तीन लाख सत्तर हज़ार हमारे मुसलमान भाई लोग हैं और लगभग दो ढाई लाख के आसपास में हमारे कुर्मी भाई लोग हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर जातीय दृष्टिकोण से आप राजनीति को करेंगे तो आप सफल नहीं हो पाएंगे। मैं ये कह रहा हूँ कि इस देश की खूबी रही है, तमाम भाषा, बोली, जाति, धर्म सब आपस में हमेशा से एक साथ रहे हैं। तो जब तक आप कंक्लूसिव और इंक्लूसिव थिंकिंग के साथ आगे नहीं बढ़ेंगे, जब तक आप सबको साथ लेकर के चलने की बात नहीं करेंगे, तब तक आप आगे नहीं। हाँ, भारतीय राजनीति का ये दुर्भाग्य रहा है कि जातीय आधार पर भी यहाँ पर वोटिंग होती रही है और कास्ट एक बहुत बड़ा बीटर ट्रूथ है इंडियन पॉलिटिक्स का। इस बात को मैं एक्सेप्ट करता हूँ, लेकिन चूंकि हम लोग ये चाहते हैं कि जब 90 के डिकेट्स में हमने देखा तमाम आंदोलनकारी नेताओं ने झारखंड को इतना सींचा संवारा, झारखंड दिलाया, तो उसमें सभी लोग लड़े। मैं आपको बताता हूँ, जितना इस धरती के लिए शेख भिखारी लड़े उतना हमारे सिद्धू कानू भी लड़े, जितने नादिर लड़े उतना बिरसा मुंडा भी लड़े, उतना नीलांबर पीताम्बर भी लड़े, उतना तिलका मांझी भी लड़े हैं, उतना बिरसा मुंडा, तमाम हमारे जो झारखंड के क्रांतिकारी हैं। तो मैं ये कह रहा हूँ कि महिलाओं की भी भागीदारी रही, चाहे वो फूलो झानो का हो सिद्धू कानू के साथ। तो मैं ये कह रहा हूँ कि पूरे झारखंड के अगर ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर गौर करिएगा तो इस पृष्ठभूमि को बचाने के लिए, इस पृष्ठभूमि को बनाने के लिए हमारा जो संघर्ष ब्रिटिश काल से लेकर के इस काल तक जो रहा है वो सामूहिक संघर्ष रहा है, कोई एक समुदाय ने नहीं लड़ा। अगर यहाँ पर निर्मल महतो लड़े, सुधीर महतो लड़े, यहाँ पर तमाम हमारे झारखंड के नेता लड़े, तो आप विनोद बाबू लड़े, तो तमाम सभी जाति धर्म के लोगों ने लड़ा।
तो संजय मेहता जातीय समीकरण के आधार पर नहीं उतरे हैं चुनावी मैदान में, वो इतिहास को फिर से दोहराना चाहते हैं। अच्छा, आप तो बिल्कुल हीरो टाइप दिखते हैं, तो ऐसे में मतलब लोग हैं जो युवा हैं, वो कोई क्रिएटिव या कोई बिजनेसमैन या फिर आप जैसे हीरो हीरो टाइप का मतलब लाइन में जाने के लिए चुनावी मैदान में क्यों उतरना पड़ा? या फिर कहीं ऐसा तो नहीं कि वादे करके फिर चुनावी मैदान में फिर कहीं आप बैठ जाएंगे?
देखिए, नेचर का जो क्रिएशन होता है, मैं क्या हूँ, हीरो हूँ कि जीरो हूँ, वो मैं उस पर जाता ही नहीं। और मैं समझता हूँ कि मैं शून्य हूँ और शून्य से ही मैंने शुरुआत की है। तो शून्य से जब शिखर तक का सफ़र तय करना होता है तो वो बहुत संघर्ष का सफ़र होता है, खासकर वैसे परिस्थितियों में जब आप एक बहुत साधारण पृष्ठभूमि से संबंध रखते हैं, जब आपका कोई राजनीतिक बैकग्राउंड नहीं हो, जब आप कोई बहुत बड़े कॉरपोरेट परिवार से नहीं हो, कोई बहुत बड़े पूंजीपति नहीं हो। मैं आपको बता रहा हूं अपराजिता जी कि 14 लोकसभा क्षेत्र में जो 28 कैंडिडेट हैं, एक तरफ एनडीए अलायंस के और एक तरफ इंडी अलायंस के, मैं आपको 28 के 28 कैंडिडेट्स के बारे में कह रहा हूं। आप 28 के 28 कैंडिडेट्स के नाम निकालिए और उसमें कोई प्रेजेंट एमएलए है, कोई एक्स एमपी है, कोई एक्स एमपी की बेटी है, कोई बेटा है, कोई पत्नी है। मैं ये कह रहा हूं कि राजनीति में आपने देखा होगा, और खासकर झारखंड की राजनीति में, देश की राजनीति में तो है ही, कि विधायक का बेटा विधायक, सांसद का बेटा सांसद, विधायक की पत्नी विधायक, मंत्री की पत्नी मंत्री, मंत्री का बेटा विधायक। तो मैं ये कह रहा हूं कि सिर्फ परिवारवाद और पूंजीवाद चल रहा है। मैं ये कह रहा हूं, बिल्कुल इस बात पर मैं एग्री करता हूं कि अगर आप डिजर्व करते हैं, आप किसी मंत्री के बेटे हैं, सिर्फ इस बुनियाद पर आप राजनीति में नहीं आ सकते हैं, इस बात को भी मैं मतलब बिल्कुल ये नहीं कर रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं कि अगर आप झारखंड की राजनीति में ये एग्जाम्पल सेट करना चाहते हैं कि साधारण पृष्ठभूमि के लोगों को भी मैं चुनावी मैदान में उतार सकता हूं, तो इन दो बड़े राष्ट्रीय राजनीतिक दलों को मैं ये संदेश देना चाहता हूं कि क्या आपके राजनीतिक दल में जो 20-30 साल से कार्यकर्ता मेहनत कर रहे हैं उनको टिकट पाने का अधिकार नहीं है? आप लोगों ने सिर्फ वैसे ही लोगों को टिकट दिया है जो या तो राजनीतिक पृष्ठभूमि से संबंध रखते हैं, या तो पूंजीपति है, या तो कोयला का माफिया, या तो लोहा का माफिया, या तो किसी का बेटा है, या तो किसी की बेटी। 28 के 28 कैंडिडेट बोल रहा हूं, 100% कैंडिडेट ऐसे ही पृष्ठभूमि से संबंध रखते हैं। और एक हम लोग हैं कि हमारी माँ आज भी खेती करती है। तो ऐसे पृष्ठभूमि के लोगों के लिए शून्य से शिखर तक का सफ़र बहुत मुश्किल होता है। तो हम लोग संघर्ष का रास्ता अपना रहे हैं। जनता हीरो बना देगी तो हीरो बनना भी नहीं चाहेंगे, सेवक ही बनकर रहना चाहेंगे।
नॉमिनेशन कब है आपका?
30 तारीख को नॉमिनेशन कर रहा हूँ।
शुक्रिया। तो संजय मेहता हमारे साथ थे और आप हमारी दुआएं आपके साथ में हैं संजय जी। आपके नॉमिनेशन के दिन हम लोग भी कवर करना चाहेंगे इस चीज़ को, और और भी जो प्रत्याशी हैं इस चुनावी मैदान में जो उतरे हैं, अलग अलग जो निर्दलीय ये से उठे हुए हैं, या फिर जो एनडीए, आईएनडीआई या फिर जो झारखंड पार्टी और इस तरह की जो भी पार्टीज़ हैं, उन लोगों की प्रत्याशी से भी हम लोग बात करने की कोशिश करेंगे। फिलहाल के लिए इजाज़त दीजिए, शुक्रिया।